उप स्वास्त केंद्र बिलहरी में स्वास्त कर्मियों की अनुपस्तिती में मरीज इलाज के लिए भटक रहे हैं। रीठी तहसील अंतरगत बिलहरी उपस्वास्त केंदर में कल 6 नवंबर शनिवार को स्वास्त कर्मियों के अभाव में लोग इलाज के लिए भटकते देखी गए बता दे कि दीपावली के दूसरे दिन दूच को बिलहरी उपस्वास्त केंदर में सिर्फ एक नर्स काम पर दिखी यहना तो डॉक्टर था और ना ही OPD काउंटर खुला हुआ था सभी में ताला लटकते नज़र आया डिलिवरी के लिए पहुँचे मरीज को रेफर कर दिया गया लेकिन एंबुलेंस के लिए हंटो इंतजार करने के बाद भी कोई साधन नहीं मिला बताने कि स्वास्त विभाग बिलहरी में इन दिनों अराजकता चरम पर है यहाँ पर डॉक्टर हमेशा दो बज़े के बाद नदारद रहते हैं स्वास्त कर्मी भी नहीं मिलते एक मात्र नर्स के भरो से ही बिलहरी उपस्वास्त केंदर चल रहा है रीठी तहसील की सबसे बड़ी ग्राम पंचायत के स्वास्त विभाग की ये स्थिती है तो आप बाकी अन्य ग्रामों की स्वास्त विवस्ताओं के हाल स्वयम समझ सकते हैं तो आपके डिलेवरी का मैचूर टाइम हो गया है तो क्या बोला मैडम बोल रहे हैं कि रिफर कर रहे हैं अच्छा नाडे आडे की समस्या है क्या है फिर कहां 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 भेज रहे कटनी काइस ले जाएंगे अब देख रहे हैं कोई साधना रहा है एंबुलेंस नहीं आईगे आप आई कहीं गई लेने मरीज आपने एंबुलेंस के संपर्क किया था अभी मेरा तो नहीं हुआ संपर्क आज 6 नवंबर दिन के लगभग एक एक बजा हुआ है और यहां अस्पताल में स्टाफ नहीं है यहां तक की डॉक्टर भी नहीं है सब जगह ताला लगे हुए है एक डूटी स्टाफ नर्स है विचारी वो अपनी सिवाय दे रही है जैसे तैसे मेनेज कर रही है अरे मैडम फायदा नहीं है जैसे यह तो रहे हैं कहां कहां रहे है कि स्टाफ टाइमेट मध्य प्रदेश के लिए रीठी से कौशलतिवारी की रिपोर्ट उप स्वास्त केंद्र बिलहरी में स्वास्त कर्मियों की अनुपस्तिती में मरीज इलाज के लिए भटक रहे हैं रीठी तहसील अंतरगत बिलहरी उपस्वास्त केंद्र में कल 6 नवंबर शनिवार को स्वास्त कर्मियों के अभाव में लोग इलाच के लिए भटकते देखी गए बता दे कि दीपावली के दूसरे दिन दूच को बिलहरी उपस्वास्त केंदर में सिर्फ एक नर्स काम पर दिखी यहना तो डॉक्टर था और ना ही OPD काउंटर खुला हुआ था सभी में ताला लटकते नज़र आया डिलिवरी के लिए पहुँचे मरीज को रेफर कर दिया गया लेकिन एंबुलेंस के लिए हंटो इंतजार करने के बाद भी कोई साधन नहीं मिला बताने कि स्वास्त विभाग बिलहरी में इन दिनों अराजकता चरम पर है यहाँ पर डॉक्टर हमेशा दो बज़े के बाद नदारद रहते हैं स्वास्त कर्मी भी नहीं मिलते एक मात्र नर्स के भरो से ही बिलहरी उपस्वास्त केंदर चल रहा है रीठी तहसील की सबसे बड़ी ग्राम पंचायत के स्वास्त विभाग की ये स्थिती है तो आप बाकी अन्य ग्रामों की स्वास्त विवस्ताओं के हाल स्वयम समझ सकते हैं